आए 54 नमबर की बात करते हैं कोशन लिकाए एक कमरे में कुछ लड़के और लड़किया हैं लड़कों की संख्या का वर्ग लड़कों की संख्या के वर्ग से 28 कम है यदि दो अधिक लड़किया होती तो लड़कों तथा लड़कियों की संख्या समान होती कमरे में लडकों तथा लडकों की कुल मिला कर संख्या ग्याद करो आए देखते हैं यदि लडकों को हम X माल ले लडकों को Y माल ले तो भूला गया है लडकों की संख्या का वर्ग लड़कों की संख्या के वर्ग से 28 कम है इसका मुल्ब यह कह सकते है कि दोनों के बीच में जो वर्गों का अंतर होगा वो 28 होगा यानि Y स्कॉयर माइनस X स्कॉयर बराबर 28 यह कह सकते हैं एक तरह से उसके बाब बोला गया है यदि दो अधिक लड़कियां होती लड़के हैं यह लड़कियां है दो लड़कियां अधिक होती बराबर करने के लिए दो इसमें जोड़ेंगे तभी बराबर होगा तो इसका मान निकल आया आगे देखते हैं क्या कह रहा है तो लड़कों उता है लड़कियों की संख्या समान होती आई हल करते हैं तो यहां से X का मान निकालते हैं Y-2 आता है यह मान उखागर के समी करण 1st में रखते हैं X का मान समी करण 1st में रखने पर तो X का मान यहां पुट करते हैं तो यहां से हमें एक चीड़ो निकाल सकते हैं X स्क्वाइर यह ले सकते हैं इसको X स्क्वाइर बराबर Y स्क्वाइर माइनस 28 यह मान यहां रखते हैं आपर X समान इस जगर रख सकते हैं इसमें रखते हैं तो जाएगा y-2 का whole square बराबर y square minus 28 यहाँ से y कमान निकालेंगे y कमान आएगा 8 इस y कमान उठा करके समीकरण 2 में रखेंगे y कमान समीकरण 2 में रखने पर तो x बराबर आजाएगा 8 minus 2 आएगा 6 एक समान 6 आगया अब मुझे इसमें पूछा गया है लड़कों तथा लड़कियों की कुल मिलाकर संख्या कितनी है लड़के x लड़किया y कुल मिलाकर संख्या पूछी गई है तो x समान आया 6 6 रख देते हैं आपर y का मान 8 8 6 14 आयाता है आपका जो option number है वो आपका b number सही होगा आपका जो आपका जो पाद की की का मान आपका जो आपका जोगे प।